गुजरात विधानसभा चुनाव 2022 के लिए कुछ दिन पहले ही बीजेपी ने 40 स्टार प्रचारकों की सूची जारी की थी। इसमें बीजेपी के कई बड़े नेताओं के साथ गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री विजयभाई रूपाणी का नाम भी शामिल है। 2 अगस्त 1956 को रंगून, बर्मा में जन्मे विजय रूपाणी 1960 में बर्मा में राजनीतिक अस्थिरता के कारण अपने परिवार के साथ राजकोट चले आए। सौराष्ट्र यूनिवर्सिटी से उन्होंने बीए किया। विजय रूपाणी अपने पिता रमणीकलाल रूपाणी की एक trading firm Rasiklal and sons में भागीदार हैं। राजनीतिक जोड़-तोड़ के जानकार विजयभाई रूपाणी का सियासी सफर भी काफी जल्दी शुरू हो गया था। छात्र जीवन के दौरान ही वे पहले एबीवीपी और फिर आरएसएस से जुड़ गए। इमरजेंसी के दौरान रूपाणी 11 महीने जेल में रहे। 1978 से 1981 तक विजयभाई रूपाणी आरएसएस के प्रचारक रहे। बीजेपी के गठन के बाद वे पार्टी से जुड़ गए। 1987 में वे राजकोट नगर निगम के चुनाव में जीते और पार्षद बने। 1998 में उन्हें गुजरात में बीजेपी का महासचिव बनाया गया। 4 बार वे महासचिव बने। 2006 से 2012 तक विजयभाई रूपाणी राज्यसभा के सदस्य रहे। 2013 में नरेंद्र मोदी के मुख्यमंत्री रहते उन्हें गुजरात म्यूनिसिपल फाइनेंस बोर्ड का चेयरमैन बनाया गया। 2014 में आनंदीबेन पटेल गुजरात की मुख्यमंत्री बनी। विजय रूपाणी परिवहन, जलापूर्ति, श्रम और रोजगार विभाग के कैबिनेट मंत्री रहे। 19 फरवरी 2016 को उन्हें प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बनाया गया। 7 अगस्त 2016 को गुजरात के 16वें मुख्यमंत्री के रूप में पहली बार शपथ ली। दिसंबर 2017 में गुजरात विधानसभा चुनाव जीतकर विजय रूपाणी ने दूसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। हालांकि करीब 5 साल और 1 महीना मुख्यमंत्री रहने के बाद सितंबर 2021 में विजयभाई रूपाणी को इस्तीफा देना पड़ा। कुछ दिन पहले ही उन्होंने 2022 के गुजरात विधानसभा चुनाव न लड़ने का ऐलान किया था। अब देखना है कि भविष्य में वो बीजेपी के लिए और क्या जिम्मेदारी उठाएंगे। इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। साथ ही देश और दुनिया की खबरों के लिए सब्सक्राइब करें aajtak.
त्योहार है चुनाव का, गहराई से सोचिएगा, जिंदाबाद जिंदाबाद के शोर से बचिएगा। करेंगे चुनाव के हर छोटे बड़े पहलू पर बात। देखिए दिन और रात क्या कहता है गुजरात, सिर्फ aajtak डिजिटल पर। सोशल मीडिया पर लिखिए हैशटैग क्या कहता है गुजरात और देखिए हमारे ये शो।